टॉपिक हम पढ़े थे Dand F Block में आ, उसके पीरियोडिक ट्रेंड्स को हमने स्टडी किया था, बराबर। तो पीरियोडिक ट्रेंड्स में हम लोगों ने दो पीरियोडिक ट्रेंड्स अभी तक पढ़ चुके हैं। एक है आपका एटॉमिक रेडियाई के साथ वो किस तरीके से होता है, और दूसरा आपने ये पढ़ा है कि आयनाइजेशन एनर्जी, ठीक है, किस तरीके से वेरी होती है। अभी हम लोगों को एक आपका नेक्स्ट पीरियोडिक ट्रेंड की तरफ मूव करना है, वो है मेटालिक कैरेक्टर, Melting Point के बारे में। ये दो चीज़ें हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले तो कुछ बेसिक बेसिक सी चीज़ें समझते हैं और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे में अब ये देखो कि आपको यहाँ पे वर्ड आ गया है मेटालिक कैरेक्टर, ठीक है। तो ये तो हम जानते हैं कि डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स होते हैं, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स आपके मेटल्स होते हैं। अब इसमें तो देखो किसी को कोई डाउट तो है नहीं ना कि डी ब्लॉक के एलिमेंट्स मेटल्स नहीं है, वो नॉन मेटल्स है। तो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स कैसे होते हैं, आप लोगों के मेटल्स होते हैं। लेकिन अब जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं, इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है, आ, मतलब अपने एक मेटल से दूसरे मेटल में अगर आप जाओ तो आपको कोई डिफरेंस दिखने को मिलता है, ठीक है, आ, मतलब थोड़ा बहुत, अदरवाइज सारे मेटल्स डी ब्लॉक के ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप की प्रॉपर्टी शो करते हैं। जैसे सभी के अंदर डक्टिलिटी होगी, मैलिबिलिटी होगी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होगी, लश्चर होगा, टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, है ना। बट हम लोगों ने जितना देखा है, जितना समझा है कि आप लोगों के जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, देखो मैंने यहाँ पे वर्ड यूज़ किया है ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने वर्ड कौन सा यूज़ किया है, ट्रांजिशन एलिमेंट। आपके जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, ऑलमोस्ट सारे के सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ऑलमोस्ट सारे के सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स आप लोगों के बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ में उन लोगों की जो वोलेटिलिटी होती है वो कैसी होती है, कम होती है। यानी कि वोलेटिलिटी मतलब आपने सोल्यूशन एंड कोलोगेटिव प्रॉपर्टी में पढ़ा होगा कि अगर आपके पास वो पर्टिकुलर चीज़ लिक्विड फॉर्म में अगर होगी तो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो इवेपोरेट ईजिली नहीं होंगे। लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट की इसी सेम चीज़ में एक एक्सेप्शन आ जाता है, और ये जो आपका एक्सेप्शन आता है, ये एक्सेप्शन होता है आपका कॉपर। अब तुम्हें ऐसा लगेगा कि नहीं, कॉपर तो हम हमारी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं, कॉपर तो बहुत हार्ड होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो देखो आपको जितना कॉपर हार्ड लगता है, क्योंकि आप कॉपर का कंपैरिजन कर रहे हो चौक से, तो देयरफॉर आपको लगता है कि नहीं यार कॉपर तो बहुत हार्ड है, बट उसके पीरियोडिक टेबल में, उसके उस डी ब्लॉक एलिमेंट में जो अदर एलिमेंट्स हैं, वो अदर एलिमेंट्स आप लोगों के क्या कहते हैं, कॉपर से भी ज़्यादा हार्ड है, ठीक है, कॉपर से भी ज़्यादा हार्ड है। और हो सकता है कि कोई चीज़ कॉपर से भी ज़्यादा सॉफ्ट हो, बट यहाँ पे मैंने एक्सेप्शन में कॉपर इसलिए रखा है क्योंकि इन दोनों प्रॉपर्टीज़ में कॉपर अपने बाकी जो मेंबर्स हैं ग्रुप मेंबर्स उन ग्रुप मेंबर्स से ये बेचारा क्या हो रहा है, पिछड़ रहा है। अब यहाँ आते हैं हमारे पॉइंट नंबर टू में। अब क्योंकि आपके जो डी ब्लॉक एलिमेंट है, वो एस ब्लॉक एलिमेंट और पी ब्लॉक एलिमेंट के बीच में है। तो ऐसे में अब हमको पहले तो ये डिसाइड करना है पी ब्लॉक को भूल जाते हैं क्योंकि वो नॉन मेटल्स हैं। अगर मुझे डी ब्लॉक एलिमेंट्स की Melting Point को अगर कंपेयर करना हो किसके साथ? आपके पी एस ब्लॉक एलिमेंट्स के साथ। तो मैं कैसे कंपेयर करूँगी? तो हम लोगों का क्या डिसीजन रहेगा कि जो आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं वो डी ब्लॉक के एलिमेंट ठीक है आ, क्या हो जाएंगे आप लोगों के Melting Point उनका कम होगा ज़्यादा होगा क्या होगा वो पहले हमको डिसाइड करना है। तो when we do a comparison between the S block element and D block element we find that कि melting point of D block element is much greater as compare to S block element. ऐसा आखिर क्यों होता है? ठीक है, बताओ ऐसा क्यों होता है? इवन पी ब्लॉक वालों के कंपेयर में भी आपके डी ब्लॉक एलिमेंट का मच ग्रेटर बॉइलिंग या Melting Point होता है। अब तुम अपने एक छोटे से ब्रेन में एक छोटा सा ख्याल रखो, इसको हम लोग पहले समझते हैं कि आखिर किस क्या रीज़न हो सकता है इसके पीछे। मेटल्स अगर आपके पास होते हैं तो मेटल्स में ऑब्वियसली वहाँ पर एक बॉन्डिंग होती है मेटल्स के अंदर, जिस बॉन्डिंग को हम लोग कहते हैं मेटालिक बॉन्ड। ठीक है, उस बॉन्ड को हम लोग कौन सा बॉन्ड कहते हैं? आपका मेटालिक बॉन्ड। ओके, अब आपका क्रोमियम भी मेटल है और आपका मैग्नीशियम भी मेटल है। अब क्योंकि क्रोमियम आपका एक मेटल है तो क्रोमियम के अंदर भी मेटालिक बॉन्डिंग होगी, और क्योंकि आपका मैग्नीशियम भी एक मेटल है तो मैग्नीशियम के अंदर में भी एक मेटालिक बॉन्डिंग होगी, राइट। अच्छा ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। अब ऐसे केस में आप लोगों के पास आखिर ऐसा क्रोमियम के पास क्या है जो उसके Melting Point को मैग्नीशियम के कंपेयर में बहुत ज़्यादा कर देता है? क्या है उसके पास ऐसी खास चीज़? तो देखो, दोनों में अगर मैं पॉइंट ऑफ डिफरेंस देखने में जाऊं तो एस ब्लॉक और आपके डी ब्लॉक में एक सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ डिफरेंस है। यहाँ पे एस ब्लॉक में कोई भी डी इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते और डी ब्लॉक में उनके पास क्या होते हैं? डी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब ये डी इलेक्ट्रॉन्स के आने की वजह से क्या फ़र्क पड़ता है? कोई मतलब फ़र्क है? तो हाँ, एक बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। कैसे, जरा समझाइए। देखो, एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं हम लोग किस चीज़ का, कोई भी एक उठा लो। लेट से मैंने वेनेडियम उठा लिया। वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन हम लिख लेते हैं, आपका एर्गन और थ्री डी थ्री आ जाएगा और फोर एस टू बराबर है, ये इसका है, ठीक है। अच्छा, फोर एस को अगर मैं इग्नोर करूँ क्योंकि वो फुली फिल्ड है, तो अगर मैं थ्री डी थ्री को अगर ड्रॉ करूँ तो डी में तुम जानते हो कि टोटल कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, पांच ऑर्बिटल्स होते हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ तीन के पास इलेक्ट्रॉन है, बाकी के दो खाली पड़े हैं। तो ये जो आपके तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ पे आपके उस एक वेनेडियम के पास क्या है, आपके तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं।
अब जो वेनेडियम का लेट से आपके पास एक मेटल है, या लेट से वेनेडियम की आपके पास एक शीट है, लेट से वेनेडियम का आपके पास एक रॉड है, तो उस रॉड में वेनेडियम का सिर्फ एक एटम होगा ऐसा तो नहीं होगा, है ना। उस वेनेडियम के आजू बाजू ऐसे और भी बहुत सारे वेनेडियम होंगे, ऐसे आजू बाजू बहुत सारे वेनेडियम उसको सराउंड करके रखे होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली मेटल्स है तो सॉलिड में तो वैसे भी सराउंडिंग होनी है। और हर वेनेडियम के पास तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, हर वेनेडियम के पास क्या है आपके तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो होता कैसा है कि ये जो वेनेडियम है जिनके पास ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो होता क्या है कि वेनेडियम का एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दूसरे वाले अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के साथ एक प्रकार का क्या कर लेता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेता है और वहाँ पे क्या बना लेता है, एक कोवैलेंट बॉन्ड। क्या बना लेता है वहाँ पे, कोवैलेंट बॉन्ड। क्या बना लेता है वहाँ पे, कोवैलेंट बॉन्ड। यानी कि एटम्स जो थे उनमें मेटालिक बॉन्डिंग तो थी थी पहले से, बट उनके एटम्स के अंदर में जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स थे उन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ने क्या किए, एटम्स के बीच में क्या कर ली, कोवैलेंट बॉन्डिंग बना ली। क्या कर ली, कोवैलेंट बॉन्डिंग बना ली। यानी कि आप लोगों के जो एस ब्लॉक होते हैं इनमें पहले तो बेचारों के पास कोई डी इलेक्ट्रॉन ही नहीं होते, है ना। और दूसरी बात, आप लोगों के जो एस ब्लॉक के मेंबर्स हैं उन एस ब्लॉक के अंदर में सिर्फ और सिर्फ क्या पाया जाता है, एम बी। एम बी मतलब मेटालिक बॉन्ड। लेकिन जब आप डी ब्लॉक एलिमेंट्स में आते हो तो वहाँ पे मेटालिक बॉन्ड तो होना ही है, वो तो लाजमी है मेटालिक बॉन्ड का होना, क्योंकि वो एक मेटल है, बट साथ ही साथ में वहाँ पे और क्या पाया जाता है, कोवैलेंट बॉन्ड। तो अब तुम खुद सोचो, ये एग्जाम्पल इससे पहले भी मैं कई बार दे चुकी हूँ। आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है, अब आपको ट्रेन में अपने सामान की बहुत ही क्या करनी पड़ती है, सावधानी बरतनी पड़ती है, जितनी ज़्यादा आपको फ्लाइट्स वगैरह में नहीं बरतनी पड़ती, जितनी आपको कैब वगैरह में यूज़ करते वक्त नहीं बरतनी पड़ती, बट ट्रेन में काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि हर आपका क्या कहते हैं उसको, आ, जो सब स्टेशन आता है एक डेस्टिनेशन और दूसरी डेस्टिनेशन के बीच में, कुछ ऐसे आ, लोग उसमें चढ़ते हैं जो आपके सामान को किसी रीजंस की वजह से चुरा लेते हैं। तो ऐसे में आप रात का वक्त है, आप रात की जर्नी में ट्रैवल कर रहे हो, आप क्या करोगे, आपका जो बैग है, आपने उस बैग का पासवर्ड है लॉक है, आजकल तो ऑलमोस्ट सभी बैग्स में पासवर्ड सिस्टम आ ही गया है, बट उन पासवर्ड्स को भी क्रैक किया जा सकता है। मैं बता दूँ, अगर आप ऐसा सोचते हो कि नहीं किसी भी बैग का जो पासवर्ड लॉकिंग सिस्टम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, उसे क्रैक नहीं किया जा सकता, ऐसा बकवास है, आप आसानी से क्रैक कर सकते हो। कितनी बार मैं भूली हूँ, कितनी बार मेरे भाइयों ने खोल खोल के दिया है वो बैग्स के पासवर्ड लॉक। तो ऐसे में वो लोग लेते हैं एक पासवर्ड लॉक, जैसे मैं भूल गई थी लास्ट मोमेंट पे, मेरे को बहुत उसमें डॉक्यूमेंट्स रखे थे, तो उसमें पाँच सौ रुपये लिए थे मुझसे वो पासवर्ड लॉक को खोलने के लिए, क्योंकि उतना मेरे पास वक्त भी नहीं था और शायद मैं कर भी नहीं पाती मे बी। तो उसने मुझसे पाँच सौ रुपये ऐठे थे उस काम के लिए। खुल जाता है। अब आप क्या करते हो, एक चेन आती है संकल, ठीक है, यूजुअली जिनसे हम लोग चीज़ों को पकड़ बांधते हैं या डॉग वगैरह को हम जब घुमाने जाते हैं तो उनके पास जो चेन होती है, उस चेन को हमने उठा लिया ट्रेन की खिड़की के साथ ताला लगा के उसको बाँध दिया। क्या ज़रूरी है चेन? अगर चोर को चुराना है चोर ने तो उस चेन को भी काट के ले जाना है। आपके यहाँ आप मान लो कुंभकर्ण हो, आपके नाक के नीचे ले गया, इतने बड़े कुंभकर्ण नहीं हो गए कि चेन वो काटेगा तुम्हारे बाजू में बैठ के और बाजू बाजू के सभी पैसेंजर सोए रहेंगे घोड़े बेचकर। तो वो एक चेन आने से क्या हुआ, एक आपके बैग को एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी मिल गई। अगर वो चेन नहीं होती तो आएगा, बैग उठाएगा, ले जाएगा और घर पे बैठ के अपने आराम से पासवर्ड लॉक खोलता बैठेगा। लेकिन अभी उस चेन के आने से हुआ क्या, चेन के आने से एक बॉन्ड उस बैग का और बन गया। अब क्योंकि उस बैग ने एक बॉन्ड और बना लिया है तो अब ऐसे में क्या होगा, वो जो आपका एक बॉन्ड उस बैग ने एक्स्ट्रा बनाया है, तो जब वो चोर उस बैग को चुराने आएगा तो उसको क्या करना होगा, वो पर्टिकुलर चेन भी तो तोड़नी पड़ेगी, एक्स्ट्रा मेहनत लग रही है। तो जब भी किसी भी पार्टिकल के पास अगर आप देख रहे हो कि एक एक्स्ट्रा फोर्स आ चुका है जो उसके पार्टिकल्स को बाइंड करके रखा है, तो वो एक एक्स्ट्रा फोर्स जो उसके पार्टिकल को बाइंड करता है, वो एक्स्ट्रा फोर्स उसके पार्टिकल्स को और स्ट्रांगली हेल्ड करके रखता है। तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि आपके जो एस ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं उसमें जो पार्टिकल्स हैं वो कंपैरेटिवली कैसे हैं, लूजली हेल्ड होते हैं, ठीक है, लूजली जुड़े हुए होते हैं as compare to the particles of the D block element, ठीक है। वहाँ पे आपकी पार्टिकल्स में कैसी होती है, टाइट होल्डिंग होती है। अब ये टाइट होल्डिंग क्यों हो रही है, मेटालिक बॉन्ड की वजह से क्या नहीं, वहाँ पे due to the presence of that covalent bond. और यही वो एक कोवैलेंट बॉन्ड है जो आप लोगों के एस ब्लॉक का Melting Point कम कर देता है और आप लोगों के जो पी डी ब्लॉक एलिमेंट है उसका Melting Point बढ़ा देता है। तो अगर किसी ने पूछा कि बताइए कि आप लोगों के डी ब्लॉक के एलिमेंट्स का Melting Point या फिर उनका बॉइलिंग पॉइंट क्यों ज़्यादा है, तो आप कहोगे due to the presence of unpaired electron. आपके पास जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं उन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आप लोगों का वहाँ पे क्या है, डी ब्लॉक का Melting Point या बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा हो गया। अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से क्यों, ये प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से क्यों, बिकॉज, बिकॉज आपके ईच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, आपका जो ईच, एक मिनट हाँ, होने ये लगता है कि आप लोगों के ईच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या करने लगते हैं, each unpaired electron forms covalent bond, ठीक है। मतलब आपके जो मेटालिक बॉन्ड्स हैं वो तो रहते ही रहते हैं, उन मेटालिक बॉन्ड्स के अलावा आप लोगों के जो कोवैलेंट बॉन्ड है वो कोवैलेंट बॉन्ड भी फॉर्म होने लगते हैं। और क्योंकि अब कोवैलेंट बॉन्ड भी फॉर्म हो रहे हैं तो वो आपके सिस्टम को, सिस्टम यानी कि मैं एटम्स के आजू बाजू के सराउंडिंग की बात कर रही हूँ, ईच आपके सिस्टम को वो क्या कराते हैं, एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। और एक्स्ट्रा सिक्योरिटी की वजह से वहाँ पे उन लोगों के इसमें पार्टिकल्स इतने टाइटली हेल्ड हो जाते हैं, पार्टिकल्स टाइटली हेल्ड होते हैं।
as compare to S block कि आप लोगों को उन्हें तोड़ने में वक्त लगता है, वक्त लग रहा है, इसका मतलब आप ज़्यादा हीट प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। और जब आप ज़्यादा हीट प्रोवाइड करते हो तो ऑटोमेटिकली आप लोगों का टेम्परेचर बढ़ता है, और क्योंकि टेम्परेचर बढ़ता है तो ऑब्वियसली Melting Point और बॉइलिंग पॉइंट तो बढ़ना ही है, तो ये उसका रीज़न है। लेकिन, लेकिन अब हम लोगों को अगर ऐसा लगता है कि जब हम स्कैंडियम से जिंक में मूव करते हैं तो हमेशा Melting Point बढ़ते जाना चाहिए, बढ़ते जाना चाहिए, बढ़ते जाना चाहिए, या घटते जाना चाहिए, घटते जाना चाहिए, घटते जाना चाहिए, क्योंकि हमारी एस ब्लॉक और पी ब्लॉक में आदत क्या होती है कि कोई एक ट्रेंड होता है स्पेसिफिक, बराबर, कोई एक ट्रेंड होता है स्पेसिफिक, उस स्पेसिफिक ट्रेंड को वो फॉलो करता है, या तो डिक्रीज या तो इंक्रीज। बट तुम तो जानते हो कि डी ब्लॉक वाले जो लोग हैं वो एबनॉर्मल हैं, वो एक स्पेसिफिक ट्रेंड को ना तो उन्होंने एटॉमिक रेडाई में फॉलो किया था, ना तो उन्होंने आयनाइजेशन एनर्जी में फॉलो किया था। सो यहाँ पे भी वो कोई स्पेसिफिक ट्रेंड फॉलो नहीं करते। होता कैसा है कि अगर मैं थ्री डी सीरीज के एलिमेंट की बात करूँ, क्योंकि हमारे सिलेबस में सिर्फ थ्री डी सीरीज ही है, तो थ्री डी सीरीज एलिमेंट की अगर मैं बात करूँ तो जब आप स्कैंडियम से क्रोमियम तक जाते हो तो Melting Point बढ़ता है। तुम्हें लगेगा हाँ बढ़ना चाहिए, क्यों बढ़ना चाहिए? बिकॉज स्कैंडियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है four S two three D one. Scandium के पास अगर मैं नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की अगर मैं बातचीत करूँ, ठीक है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की बातचीत करूँ तो number of unpaired electrons scandium के पास मात्र एक है, ठीक है। टिटेनियम के पास कितने हैं? दो हैं। वेनेडियम के पास तीन है, क्रोमियम के पास चार है, ठीक है। क्रोमियम के पास कितना है? चार है। नहीं, क्रोमियम के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन छः है। अब तुम्हें लगेगा हाय ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन छः कैसे हो गए? तुम अगर क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो तो chromium abnormal electronic configuration show करता है। कौन सा वाला? इसमें आर्गन होता है, थ्री डी फाइव होता है और फोर एस वन होता है। तो देखो डी फाइव मतलब ये डी ब्लॉक के ऐसे पाँच डब्बे, इनमें ये इलेक्ट्रॉन्स लगे हुए हैं ये ऐसे, और ये इस बार आपका एस भी तो अनपेयर्ड है, तो यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन छः होते हैं, छः, ठीक है, यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन छः होते हैं। अच्छा, फिर हम लोग आते हैं मैंगनीज में। तो इसीलिए पहले तो ये क्लियर करते हैं कि स्कैंडियम से क्रोमियम जाते वक्त क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं तो जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे तो ठीक है उतने ज़्यादा कोवैलेंट बॉन्ड बनेंगे। मतलब एक क्रोमियम के पास अगर छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो एक क्रोमियम टोटल आप लोगों के क्या बना सकता है, छह कोवैलेंट बॉन्ड क्रिएट कर सकता है। क्या क्रिएट कर सकता है? छह कोवैलेंट बॉन्ड क्रिएट कर सकता है, छह। और एक क्रोमियम अगर छह कर रहा है तो उसके आजू बाजू वाले भी तो छह कर रहे होंगे। सो देयरफॉर क्रोमियम का Melting Point और बॉइलिंग पॉइंट पीरियोडिक टेबल में आपके थ्री डी में सबसे हाई होता है। पीरियोडिक टेबल में नहीं बोलना चाहिए, थ्री डी में सबसे हाई होता है। तो ये देखो एक ग्राफ है, अब इस ग्राफ में हम लोगों में, अच्छा स्कैंडियम लगता है मैं खा गई हूँ या बनाने वाला खा गया है, दोनों में से कुछ भी होगा। स्कैंडियम आप लोगों का थोड़ा सा और नीचे की तरफ होता है यहाँ पे कहीं। फिर एक और टिटानियम में बढ़ा, वेनेडियम में कुछ बढ़ रहा है, क्रोमियम में सबसे हाई पे होता है। लेकिन तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि मैंगनीज में इतना सडन डिप आ गया? देखो मैंगनीज में धाए से इसका Melting Point नीचे गिर गया। बाकी भूल जाओ अभी, आयरन कोबाल्ट निकल विकल उनको भूल जाओ, फिलहाल अभी आप इस पे फोकस करो कि मैंगनीज में क्या हुआ। क्यों मैंगनीज में ऐसा क्या खास हुआ? तो पहले अपन देखते हैं आगे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की कहानियाँ कि किस तरीके से डी ब्लॉक के एलिमेंट्स में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आते हैं। फिर होता है आपके पास मैंगनीज, फिर होता है आपके पास आयरन, फिर होता है कोबाल्ट, फिर होता है निकल। अच्छा जगह कम बढ़ गई, दो मिनट इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर लेते हैं, ठीक है ये कर लिया। फिर होता है निकल, उसके बाद होता है कॉपर, उसके बाद होता है जिंक। अच्छा अभी आपका जो क्या कहते हैं, अच्छा ये भी थोड़ा शिफ्ट करना पड़ जाएगा, दो मिनट। हाँ यहाँ पे आ गया एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ आ गए दो, यहाँ आ गए तीन, यहाँ पे आ गए छः। मैंगनीज में क्या होता है बताओ? मैंगनीज का कॉन्फ़िगरेशन होता है four S two three D five, okay तो यहाँ पे पाँच होंगे। अभी आयरन का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? Four S two three D six, three D six, तो गधे समान उसमें छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मत ठोक देना तुम लोग। क्यों नहीं ठोक देना? क्योंकि थ्री डी सिक्स में अगर डी के पाँच डब्बे होते हैं तो ऐसे केस में यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच और यहाँ पे ये छः, तो यहाँ पे बताओ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए? यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? चार। यानी कि क्योंकि आयरन से अब इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग स्टार्ट होती है, फ्रॉम आयरन ऑनवर्ड्स इलेक्ट्रॉन्स की जो है पेयरिंग स्टार्ट हो जाती है। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग स्टार्ट हो जाती है, इसीलिए आयरन से जिंक में जाते वक्त अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आप लोगों के क्या होने लगते हैं, घटने लगते हैं। जैसे चार हो गया, तीन हो गया, दो हो गया, एक हो गया, और जिंक में तो डायरेक्टली जीरो हो गए। तो इसीलिए from iron to zinc, from iron to zinc आप ये देखते हो कि यहाँ से यहाँ जाने पर आप लोगों का Melting Point डिक्रीज हो रहा है, और यहाँ से यहाँ जाने पे आप ये देखते हो कि Melting Point आपका डिक्रीज हो रहा है। तो यानी कि ये समझ गए कि स्कैंडियम से जब हम क्रोमियम तक जाएँगे तो यहाँ पे आपको Melting Point क्या होता हुआ दिखेगा, इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। और उसके बाद from manganese to zinc onwards, क्योंकि अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन घटते जा रहे हैं तो अब आप लोगों को Melting Point क्या होते हुए दिखेगा, डिक्रीज। तो तुम ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे थे, तुम्हारी ऐसी एक्सपेक्टेशन थी कि ग्राफ फिर कुछ इस प्रकार से होना चाहिए कि पहले तो देखो इंक्रीज हुआ, मैक्सिमम तक गया और फिर डिक्रीज हुआ, ऐसा ग्राफ होना चाहिए। बट रियलिटी में हम लोगों ने जो ग्राफ देखा वो ग्राफ कुछ इस प्रकार से है कि पहले इंक्रीज हुआ अप टू क्रोमियम, उसके बाद अचानक से, अचानक से मैंगनीज का Melting Point सबसे लो आ गया, सबसे लो, और उसके बाद फिर से Melting Point चीज़ों का बढ़ा और उसके बाद इस तरीके से ऐसे करते करते वो डिक्रीज हो रहा है।
तो मुझे एक बात बताओ, आखिर मैंगनीज का गुनाह क्या था? मैंगनीज के पास में भी पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो अगर मैंगनीज का Melting Point घटना था तो भाई घट जाता, मेरा क्या जा रहा है, घटे। लेकिन मैंगनीज का Melting Point इतना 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 घट गया कि जो स्कैंडियम था, ठीक है, जो स्कैंडियम था, अगर उस स्कैंडियम का Melting Point यहाँ है तो मैंगनीज का Melting Point उससे भी कम है। मतलब जिस स्कैंडियम के पास नाममात्र एक, एक सिर्फ एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, सिर्फ एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, सॉरी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, मैंगनीज का Melting Point उससे भी कम है, मैंगनीज का Melting Point उससे भी कम है। आखिर मैंगनीज का गुनाह क्या है वो हमको समझना है, वो हम आखिरी में पार्ट में देखेंगे। बट आपको एक सडन डिप या सडन डिक्रीज किसमें देखने को मिलता है, मैंगनीज में देखने को मिलता है। अब वो क्यों बात का पार्ट है, बट हमें ये तो समझ में आ गया कि किस तरीके से Melting Point का वेरिएशन हो रहा है। तो जब हम लोग स्कैंडियम से आप लोगों के वेनेडियम, वेनेडियम से हम क्रोमियम में जाते हैं तो Melting Point बढ़ता है, ओके। उसके बाद आप एक्सपेक्ट करते हो कि क्रोमियम का, अ, बाद जो मैंगनीज आता है वो बढ़ना चाहिए, बट लॉजिकली देखो तो यहाँ से समझ में आ रहा है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स अब कम होने लगे हैं तो अब घटेगा। तो हम सोचते हैं कि अच्छा चलो ठीक है, तो अभी आपके यहाँ से यहाँ तक तो हमने ऑर्डर फॉलो कर लिया, अब इसके बाद फ्रॉम मैंगनीज ऑनवर्ड, मैंगनीज ऑनवर्ड आप लोगों का कुछ इस प्रकार से ऑर्डर होना चाहिए। ये एक अलग ऑर्डर है, ये एक अलग ऑर्डर है, मैं दोनों को स्प्लिट करके बता रही हूँ, ठीक है, मैं दोनों को स्प्लिट करके बता रही हूँ, ठीक है। दोनों का एक कंबाइंड ऑर्डर मैं लिख कर दे दूँगी आखिरी में, लेकिन मैं फिलहाल दोनों को क्या करके बता रही हूँ, स्प्लिट करके बता रही हूँ। ये हम एक्सपेक्ट करते थे क्योंकि जिंक में एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो उसका Melting Point सबसे कम होगा। बट यहाँ पे हमें कुछ गड़बड़ दिखी, यहाँ पे हमें कुछ गड़बड़ दिखी कि जिस मैंगनीज को मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि तेरा बाकी लोगों के कंपेयर में, क्योंकि तेरे पास ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, बाकियों के पास तो कम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो तेरे बाकी फॉलोअर्स के कंपेयर में तेरा Melting Point सबसे ज़्यादा होना चाहिए। यही मैंगनीज का Melting Point, इसी मैंगनीज का Melting Point आपका क्या हो जाता है, आप लोगों का निकल से यहाँ शिफ्ट हो जाता है, यहाँ कूद जाता है, ये यहाँ, यानी कि ये ऑर्डर हम लोगों का एक्सपेक्टेड था, ठीक है, ये वाला ऑर्डर हम लोगों का एक्सपेक्टेड था और ये वाला ऑर्डर हम लोगों की रियलिटी है। क्या कि आपका जो क्रोमियम है, क्रोमियम के बाद आयरन, आयरन के बाद कॉपर, सॉरी कोबाल्ट, फिर निकल और उसके बाद मैंगनीज, उसके बाद कॉपर और फिर जिंक। ये रियलिटी है। ये मैंगनीज में डिप आया क्यों, इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न क्या है? तो अब इसके रीज़न को हम समझते हैं कि आखिर ये डिप क्यों आया, ये आखिर ये डिप क्यों आया, वो हमें समझना है। अच्छा, उसके अलावा हम लोगों को मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट का एक ओवरऑल ऑर्डर पता होना चाहिए। Melting Point का हमें क्या पता होना चाहिए, एक ओवरऑल ऑर्डर।
ये तो पता है कि स्कैंडियम से क्रोमियम वो इंक्रीज होगा और उसके बाद फिर सेकेंड वाली अगर मैं वहाँ से उसको स्प्लिट कर दूँ तो स्प्लिट वाली सीरीज में मैंगनीज निकल के आगे कूद जाएगा। ये अगर आपको टुकड़े टुकड़े में पूछा गया पेपर में ये सवाल, तो ओवरऑल ऑर्डर में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा कौन होगा? आप लोगों का क्रोमियम होगा, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सबसे ज़्यादा उसी महाशय के पास है, ठीक है, तो आपका क्रोमियम होगा। क्रोमियम के बाद अब किसका नंबर आएगा? कायदे से जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उससे कम होंगे। तो देखिए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्रोमियम से कम किसके पास है? है तो भैया मैग्नीज के पास, बट मैग्नीज को अभी आप साइड एक्टर मान के हटा दो। तो मैग्नीज से कम किसके पास है? मैग्नीज के कम आयरन के पास है, उसके पास टोटल अनपेयर्ड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? चार, ठीक है, total number of unpaired electron कितने हैं? चार। इस बेसिस पे अरेंज मत करना, इस बेसिस पे अरेंज मत करना, ये देख देख कर कि इसमें इतने, इसमें इतने, इसमें तो ये ऑर्डर होना चाहिए। ये एबनॉर्मल ट्रेंड है जिसे आपको याद करना पड़ेगा। क्रोमियम, क्रोमियम के बाद आता है आपका वेनेडियम, ठीक है, क्रोमियम से कम कौन होता है आप लोगों का? वेनेडियम। अच्छा, वेनेडियम से कम आ जाता है आप लोगों के पास फिर टिटानियम, टिटानियम से कम आ जाता है आपके पास एफई, ठीक है, एफई से कम आ जाता है आपका कोबाल्ट, कोबाल्ट के बाद निकल, निकल के बाद स्कैंडियम, स्कैंडियम के बाद फिर मैंगनीज, फिर कॉपर और फिर जिंक। सो ये ऑर्डर, इस ऑर्डर में रट्टा मारना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप इसको रट पाओ, ठीक है, क्योंकि अगर रट पाए तो बहुत अच्छी बात। हाईएस्ट और लोएस्ट ये देख लो, ये हाईएस्ट और लोएस्ट कौन है। और उसके अलावा अगर इन लोगों में कंपैरिजन करने को बोला गया तो मैंगनीज उचक के आगे चला गया। अभी आप एक और चीज़ देखें कि आपका जो पीरियोडिक टेबल है, पीरियोडिक टेबल में मैंगनीज के नीचे कौन आता है? पीरियोडिक टेबल में मैंगनीज के नीचे कौन आता है? मैंगनीज के नीचे आता है आप लोगों का टेक्टीनियम, ठीक है, मैंगनीज के नीचे आता है टेक्टीनियम और उसके नीचे आता है रीनियम, ठीक है। अब पूरे पीरियोडिक टेबल में ये डिप, ये Melting Point में डिप किसने दिया? मैंगनीज ने दिया। एबनॉर्मल बिहेवियर किसने शो किया? मैंगनीज ने शो किया। तो वैसे ही जब आप फोर डी सीरीज में अगर गए और फोर डी सीरीज में भी आपको पूछा गया कि सबसे लोवेस्ट Melting Point कौन देता है, तो फोर डी सीरीज में भी मैंगनीज के जैसे लोवेस्ट Melting Point टेक्टीनियम देता है, ठीक है। लोवेस्ट Melting Point वहां पे भी कौन देता है? टेक्टीनियम देता है, बराबर। अच्छा, I am not talking about five D series, मैं सिर्फ मैंगनीज और टेक्टीनियम के बारे में कमेंट कर रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा एक और टॉपिक पे आते हैं, हाईएस्ट Melting Point कौन देता है आपके थ्री डी में? क्रोमियम। तो वैसे ही जब आप नेक्स्ट में जाएंगे, नेक्स्ट मतलब फोर डी सीरीज में, तो उनमें हाईएस्ट कौन देगा? मॉलिब्डेनम। और जब आप उसके नेक्स्ट सीरीज में जाएंगे तो उसमें हाईएस्ट कौन देगा? आपका टंगस्टन। और शायद ये चीज़ आप लोगों ने पढ़ी भी है बचपन में टेंथ स्टैंडर्ड में कि वो जो हमारे बल्ब होते हैं पीले पीले कलर के, उसमें टंगस्टन फिलामेंट यूज़ किया जाता है। क्यों उसमें टंगस्टन फिलामेंट यूज़ किया जाता है? यही उसका रीज़न है, क्योंकि उसका Melting Point सबसे ज़्यादा है। तो क्रोमियम, मॉलिब्डेनम और आपका टंगस्टन, ये वो आपका आ, मतलब आ, क्या कहते हैं ग्रुप है, ठीक है, जिस ग्रुप में आपको सबसे ज़्यादा Melting Point देखने को मिलेगा उनके करस्पॉन्डिंग डी सीरीज में, ठीक है, उनके करस्पॉन्डिंग डी सीरीज में। और ये Melting Point क्यों होता है? क्योंकि इनके पास लार्ज या फिर कह सकते हैं highest number of unpaired electrons हैं, और क्योंकि उनके अंदर highest number of unpaired electrons है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा कोवैलेंट बॉन्ड बना पाते हैं, बराबर ज़्यादा से ज़्यादा कोवैलेंट बॉन्ड बना पाते हैं। बट, बट अब एक चीज़ और देखो, तुम्हें नहीं लगता कि यहाँ पे इन तीनों को देखो कितना नीचे है, इन तीनों से नीचे तुम्हें कोई दिख रहा है क्या? इन तीनों से नीचे तुम्हें कोई दिख रहा है क्या? हाँ, जिंक हो सकता है, जिंक को हम वैसे भी एक सॉफ्ट मेटल मानते हैं। क्यों जिंक हो सकता है? क्योंकि जिंक आप लोगों का डी टेन कॉन्फ़िगरेशन रखता है, कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ऑब्वियसली उसका तो कम होगा। बट जिंक को छोड़ दो, बाकी एलिमेंट्स को देखो, बाकी एलिमेंट्स के कंपेयर में कॉपर कितना कम है। तो यानी कि जब मैंने ये वीडियो स्टार्ट किया था उस वक्त मैंने जब एक वर्ड बोला था कि एक्सेप्शन कॉपर, तो तुम्हें अब ये समझ में आ रहा होगा कि हाँ, क्यों कॉपर अपने बाकी एलिमेंट्स के कंपेयर में उतना ज़्यादा हार्ड नहीं है। हमें टच करने से फील होता है कि कॉपर हार्ड है, क्योंकि हम हमारे दिमाग में हार्डनेस का कंपैरिजन हम चौक के साथ कर रहे हैं, कॉपर और चौक को। बट अगर कॉपर आयरन कंपेयर करोगे तो कॉपर उसके सामने बहुत फीका है। कॉपर को अगर आप कंपेयर करोगे क्रोमियम, वेनेडियम, टिटानियम के साथ तो वो बहुत फीका है। सो क्रोमिया जो भी आपके कॉइनेज मेटल्स होते हैं, ठीक है, ये सब कौन से मेटल्स कहलाते हैं? कॉइनेज मेटल्स। इन कॉइनेज मेटल्स का अपने पीरियड में, अपनी सीरीज में क्या होता है? One of the lowest melting point होता है, ठीक है, वन ऑफ द लोएस्ट. और इनसे भी लोएस्ट, इनसे भी लोएस्ट नंबर पे, इनसे भी लोएस्ट नंबर में कौन आता होगा? इनसे भी लोएस्ट में आता होगा जिंक, कैडमियम, मर्क्यूरी। मतलब जिंक, कैडमियम, मर्क्यूरी, क्योंकि इनके पास डी टेन इलेक्ट्रॉन है, कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, तो क्योंकि इनके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है इसीलिए इनका जो Melting Point है वो लोएस्ट है। इसको नीचे एक पॉइंट बना के लिख लेना। और उनसे सेकेंड लोएस्ट नंबर में आते हैं ये लोग, क्योंकि इनके पास सिर्फ और सिर्फ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी होती है? एक। और तुम बोलोगे मैडम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या तो स्कैंडियम में भी एक होती है, तो माना कि स्कैंडियम में एक होती है, बट स्कैंडियम में साथ ही साथ में जो उनका जेड इफेक्टिव होता है वो भी साइज वगैरह भी तो मतलब डिपेंड करता है, साइज वगैरह कैसा है उसका क्या नहीं है। सो देयरफॉर इन सारे फैक्टर्स की वजह से ये लोग सबसे नीचे आते हैं। बट अगेन द क्वेश्चन वैसे का वैसे ही है कि आखिर मैंगनीज ने ये एबनॉर्मल बिहेवियर क्यों शो किया? क्यों? मैंगनीज में तो पांच पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स थे, तो ये पांच पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने के बावजूद क्यों मैंगनीज आप लोगों का ये एबनॉर्मल बिहेवियर शो करता है? ठीक है, तो देखो पहली बात मैंगनीज आप लोगों के पास फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसके पास क्या होते हैं, फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कंटेन होते हैं, but five unpaired electron contain होने के बावजूद ये इसका स्ट्रक्चर ऐसा अजीबो गरीब है जो आपको अभी समझाया नहीं जा सकता। इसका स्ट्रक्चर या क्यों ऐसा ये करता है वो आपको नहीं बताया जा सकता है। पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने के बावजूद ये क्या नहीं बना पाता है, कैनॉट फॉर्म कोवैलेंट बॉन्ड। ठीक है, ये क्या नहीं बना पा रहा है, किसी भी प्रकार का कोवैलेंट बॉन्ड नहीं बना पाता। चलो कोई बात नहीं है, मत बनाओ, तो कम से कम स्कैंडियम जैसे लोग जो सिर्फ एक कोवैलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, उनके, उनसे भी लो, इतना लो, इतना लो, लेकिन क्यों? वो इसीलिए क्योंकि आप लोगों का ये कोवैलेंट बॉन्ड नहीं बना पाता, ये तो हमें पच रहा है, चलो, लेकिन ये कोवैलेंट बॉन्ड के साथ साथ मेटालिक बॉन्ड भी नहीं बना पा रहा है, जो कि एक मेटल का कैरेक्टरिस्टिक होता है। ये मेटल का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है, वो तक ये नहीं कर पा रहा है, ये वो भी नहीं कर पा रहा है। तो क्योंकि मैंगनीज आपका ना तो कोवैलेंट बॉन्ड बनाने में सक्षम है, ना ही ये मेटालिक बॉन्डिंग बनाने में सक्षम है। So as a result of this आप लोगों का जो मैंगनीज है वो मैंगनीज आपका क्या कर देता है, बहुत क्या करता है, वीक फोर्स से रहता है, और क्योंकि वो वीकली होता है तो उसको मेल्ट करना बहुत ही आसान है। बट फिर भी टूटा फूटा रीजन होना चाहिए, तो रीजन होना चाहिए इसको जस्टिफाई करने का बॉन्ड नहीं बना पा रहा है, टूटा फूटा तुम्हारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जस्टिफाई करने का उसका देखो रीजन ऐसा कुछ है आ, कि आपका जो मैंगनीज है, मैंगनीज का कॉन्फ़िगरेशन होता है आर्गन, जो कि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है। उसके बाद यहाँ पे आता है three D five half filled configuration है, और होता है फोर एस टू जो कि फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है। ये जो कॉन्फ़िगरेशन है, ये कॉन्फ़िगरेशन आप लोगों का बहुत ही ज्यादा स्टेबल है, हाईली स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन। क्योंकि देखो आर्गन तो सभी डी ब्लॉक एलिमेंट्स के पास थी, फोर एस टू भी सभी के पास था, बट डी फाइव सबके पास नहीं था। इसके पास डी फाइव भी है तो ये बहुत स्टेबल हो गया। तुम बोलोगे कि डी फाइव तो क्रोमियम के पास भी था, तो क्रोमियम के पास भी डी फाइव था, बट क्रोमियम के पास फोर एस वन था। तो ऐसे में इसका जो ये कॉन्फ़िगरेशन है, ये कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाता है। अब ये जब कॉन्फ़िगरेशन इसका बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाता है तो ऐसे में क्या होने लगता है कि जो न्यूक्लियस है, जो न्यूक्लियस है, ये जैसे सेंटर में न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है, किसका न्यूक्लियस है, मैंगनीज का न्यूक्लियस है। ये न्यूक्लियस क्या करने लगता है, इसके जो अपने इलेक्ट्रॉन्स को फैला फैला के रख रहा था, फैला फैला के रख रहा था कि आओ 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 कोवैलेंट बॉन्ड बनाओ बनाओ बनाओ, ये न्यूक्लियस फाइव डी के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, या मतलब जो भी आपके डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उन डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स को अंदर की तरफ खींच लेता है कि सिकुड़ जाओ, श्रिंक हो जाओ, छोटे हो जाओ। और क्योंकि जब वो साइज में छोटे हो जाएंगे तो ऐसे में आप लोगों का जो मैंगनीज है, मैंगनीज आप लोगों का किसी और के साथ फिर कोवैलेंट बॉन्ड नहीं बना पा रहा है, किसी और के साथ कोवैलेंट बॉन्ड नहीं बना पा रहा है, ठीक है। देयरफॉर देयरफॉर <clears throat> आप लोगों का जो मैंगनीज होता है, मैंगनीज के पास पाँच पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने के बावजूद भी आप लोगों का मैंगनीज वहाँ पर बिल्कुल भी क्या नहीं कर पा रहा है, बॉन्डिंग नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसके न्यूक्लियस ने क्या किया, उसके न्यूक्लियस ने क्या किया, उसके डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन्स को खींच लिया, बहुत स्टेबल है वो। तो as a result of this वो जो बाहर में दूसरे मैंगनीज हैं जो खुद में ही बहुत ज़्यादा स्टेबल है, वो किसी और के साथ बॉन्डिंग क्यों करेगा? सो एज अ रिजल्ट वो बॉन्ड नहीं बनाते, तो देयरफॉर आप लोगों को उनका Melting Point सबसे कम दिखता है। बस यही चीज़ थी Melting Point और बॉइलिंग पॉइंट की। और उसके अलावा एक चीज़ तुम्हें और याद रखनी है, वो ये कि जब हम थ्री डी सीरीज से फोर डी सीरीज में जाते हैं, फोर डी से हम फाइव डी में जाते हैं, अगर मैं एटॉमिक साइज की बात करूँ तो थ्री डी से बड़ा साइज होता है फोर डी का और फाइव डी का अप्रॉक्सीमेट इक्वल होता है। लेकिन अगर मैं आयनाइजेशन एनर्जी की बात करूँ तो फोर डी से फाइव डी जाते वक्त वो आयनाइजेशन एनर्जी भी अप्रॉक्सीमेट होगी, ऐसा कुछ नहीं चलता वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे ऐसा नहीं चलता। आप लोगों को वैसे ही जब हम Melting Point और बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं तो Melting Point और बॉइलिंग पॉइंट में भी जब आप थ्री डी से फोर डी और फोर डी से फाइव डी जाते हो तो थ्री डी से फोर डी या फोर डी से फाइव डी जाते वक्त जो Melting Point होता है वो आप लोगों के फाइव डी का ज़्यादा होता है और थ्री डी फोर डी का उसके कंपेयर में कम होता जाता है। तो बस देखो ये छोटी सी ज्ञान की बात थी Melting Point बॉइलिंग पॉइंट को लेकर, ठीक है। और कभी किसी ने तुमसे पूछा कि एस ब्लॉक और डी ब्लॉक में अगर आप कंपेयर करो किसका Melting Point ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली डी ब्लॉक का ज़्यादा है, क्यों कोवैलेंट बॉन्ड बना पा रहे हैं। उसके अलावा थ्री डी में एक सबसे ज़्यादा डिप किसमें देखने को मिलता है, आपके कॉपर में। डिप मतलब सॉरी मैंगनीज में डिप मतलब गिरावट, सबसे ज़्यादा गिरावट जो एक्सपेक्टेड, सबसे कम नहीं बोल रही हूँ, सबसे ज़्यादा गिरावट, एक्सेप्शनली कम, ज़्यादा वैल्यू आने के बावजूद, मतलब ज़्यादा वैल्यू आनी चाहिए थी उसके पास वो सारी कंडीशन थी जिससे वो ज़्यादा वैल्यू प्राप्त कर सकता था, बट फिर भी नहीं कर पाया, ठीक है। तो वो डिप क्यों है इस वजह से। अच्छा, डिप क्यों है? मैंगनीज का अजीबोगरीब स्ट्रक्चर जो हम लोगों को नहीं पढ़ना है, उसकी वो हाई स्टेबिलिटी जो उसको कोवैलेंट और मेटालिक बॉन्ड बनाने से रोकती है, ठीक है। अच्छा, पूरे थ्री डी सीरीज में सबसे लोवेस्ट Melting Point किसका है? जिंक का, क्योंकि डी टेन है, कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, उसके पास सिर्फ मेटालिक बॉन्डिंग है, कोई कोवैलेंट बॉन्डिंग नहीं है। और उसके बाद आप लोगों का उससे थोड़ा ज़्यादा किसका है?
कॉपर का, क्योंकि कॉपर में मात्र एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। और सबसे हाईएस्ट किसका है? क्रोमियम का। अब क्रोमियम से ज़्यादा उसके नीचे आने वाला कौन है? आपका क्रोमियम तो आता ही है। फोर डी सीरीज में क्रोमियम के जगह कौन रहेगा? मॉलिब्डेनम। फाइव डी सीरीज में क्रोमियम के बदले कौन रहेगा? टंगस्टन। तो अमंग दीज थ्री टंगस्टन का ज़्यादा होगा। सिमिलरली थ्री डी सीरीज में डिप आया है मैंगनीज में, तो जब आप फोर डी सीरीज पढ़ोगे तो वहाँ पे भी डिप आता है किसमें? टेक्टीनियम में और आगे रीनियम में। ठीक है, अब हमारा जो कल का नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा एटमाइजेशन एनर्जी और दूसरा रहेगा डेंसिटी। ये दो टॉपिक्स हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे। मैंने अगेन कहा था डी ब्लॉक के जो वीडियोस रहेंगे वो रेगुलर नहीं रहेंगे, थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाओ, थोड़ा थोड़ा दिमाग में डालते जाओ। मैं पहले ही क्लियर कर देती हूँ वाली चीज़। अच्छा, उसके बाद अगर रेगुलर रहे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं रहे तो भी उसको थोड़ा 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 side by side side by side पढ़ते जाइएगा। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो कार्बोक्सिलिक एसिड्स की केमिकल रिएक्शंस रहेंगी, जो कि लेट नाइट रहेगा, ठीक है।